अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं Indo Chinese chicken fry. इसमें ना कॉर्नस्टार्च की ग्रेवी नहीं है, लेकिन बहुत ही फ्लेवरफुल लगती है चिकन। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो की चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन लिया, ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल ली थी, दो तीन पानी से धो लिया है। लंबे लंबे पतले पतले स्ट्रिप्स किए हैं, पतले किए हैं सो that अच्छे क्रिस्पी होंगी हमारी चिकन। और इसे छन्नी के ऊपर 10-15 मिनट के लिए साइड पर रख दिया था। अब एक बड़े से बाउल के अंदर डाल दीजिए और इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डालिएगा। एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक अंडा फोड़कर डाल दीजिए और दो टेबलस्पून भरकर कॉर्नस्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर कर इसे ढककर आप चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं आधे एक घंटे के लिए, या फिर आप बाहर रहने दीजिए अगर क्लाइमेट बेटर हो तो। चलिए एक घंटा हो चुका है, तेल अच्छा गर्म कर लीजिए फास्ट आंच पर। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर वेल कोट करी हुई चिकन पीसेस लंबे लंबे स्ट्रिप्स डालते जाएं। अब आपकी जितनी पतीली हो, जितना समा पाए उतना ही डालिएगा, ओवर क्राउडेड मत कीजिएगा और क्विकली डालते जाएं सो that क्या होगा ना, इक्वल टाइम पे सारी पकेंगी। नहीं तो कभी क्या होता है ना, कुछ कच्ची रह जाती है क्योंकि हम स्लो स्लो डालते जाते हैं। क्विकली फटाफट उसी समय सारे डालते जाएं जितनी आपकी पतीली में समाए। अब उसे एक मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए, चूल्हा मीडियम पर रखिएगा। जब एक मिनट हो जाए उलट पलट करते हुए इसे तकरीबन छः साढ़े छः मिनट तक पका लीजिए, क्योंकि पतली स्ट्रिप्स है तो जल्दी गल जाएगी। छः साढ़े छः मिनट में तो आराम से गल जाएगी। जब छः सात मिनट हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर मत रखिएगा, कोई भी एक छन्नी के ऊपर रख दीजिए सो that जो भी तेल है वो नितर जाए। इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। मैंने दो बैचेस में फ्राई किए। अब आपकी जो पतीली जितनी होगी, चाहे एक ही में हो जाएगा आपका या फिर दो या तीन बैचेस लगेंगे। इसी तरीके से सारे फ्राई कर लें। चलिए मेरी चिकन सारी बन चुकी है और बहुत ही लजीज है टेस्ट में, मैंने अभी खा के देखा है और बहुत क्रिस्पी है माशाल्लाह। तो चलिए अभी इसके सॉस बना लेते हैं। एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा वही वाला तेल डालिए जिसमें चिकन फ्राई की थी, दो बड़े चम्मच, और इसमें डाल दीजिए दो छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। तीन चार साबुत लाल मिर्चियाँ भी डाल दीजिए। ये साइड पर ना मैंने एक शिमला मिर्च को लंबा लंबा हल्का सा मोटा काटा है और ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है, इसे भी लंबा काटा है लेकिन मोटा मोटा थोड़ा काटा है। अब ये जो लहसुन और हरी मिर्च है ना, इसे आधे मिनट तक फ्राई होने दीजिए। आधे एक मिनट तक फ्राई हो जाए तो यहाँ पर डाल दीजिए आठ दस काजू, और काजू को भी मीडियम आंच कर दीजिए चूल्हे को और उसे भी फ्राई होने दीजिए आधे मिनट तक। जब आधा मिनट हो जाए अब डाल दीजिए लंबी स्लाइस करी हुई मोटी मोटी कटी हुई प्याज, चूल्हा मीडियम कर दीजिए, शिमला मिर्च भी डाल दीजिए और इसे 10 सेकेंड के लिए फ्राई कीजिए। इसी के दरमियान मैं यहाँ पर ना हरी मिर्ची एक साइडवेज कट करके डाल रही हूँ, आप दो हरी मिर्चियाँ भी डाल सकते हैं। और 10-12 सेकेंड हो जाए फ्राई करके तेल के अंदर तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप जितना पानी। अब आप चाहें तो हल्का सा वन फोर्थ कप से थोड़ा सा ही ऊपर डालिएगा। मैंने हल्का सा वन फोर्थ कप से ऊपर डाला है, लेकिन आप वन फोर्थ कप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चिकन क्यूब डाला है, ये हलाल चिकन क्यूब है, इसे आधा डाला है और हाथों की मदद से मैंने तोड़ कर डाला है। अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए। उसी समय है ना मैं चूल्हा स्लो कर देती हूँ और पहले मैं ये सॉसेस डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक छोटे चाय का चम्मच विनेगर, दो छोटे चाय के चम्मच लाइट सोया सॉस डाल दीजिए, दो छोटे चाय के चम्मच मैं गार्लिक चिली सॉस डाल रही हूँ, आप सादा वाला चिली सॉस भी डाल सकते हैं। चूल्हा मैंने मीडियम कर दिया है और इसमें उबाल आ जाने दीजिए अच्छे से। जब उबाल आज आ रहा है उसी के दरमियान मैं दो छोटे चाय के चम्मच ना टमाटर सॉस भी डाल देती हूँ। और जब अच्छा उबाल आ जाए तो चुटकी भर नमक भी डाल दीजिएगा। अच्छा नमक ध्यान रखिएगा क्योंकि हम वो क्यूब डाले हैं ना चिकन के, उसमें भी नमक होता है। थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस बारीक कटे हुए डाल दीजिए। मुझे चिली सॉस कम लगा तो मैंने नॉर्मल वाला एक छोटा चाय का चम्मच चिली सॉस डाला है और इसमें उबाल बहुत अच्छा आ गया और आप देख रहे हैं कि हल्का सा थिक हो रहा है। मैंने थोड़ा सा तेल और डाला है। अच्छा आप देख रहे हैं थिक हो रहा है। तो इसमें हमारी जो चिकन है वो जो साइड पर रखी वो सारी डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर और इसे आधे एक मिनट तक मीडियम आंच पर टॉस कर लीजिए हमारी चिकन के साथ। अच्छा अब आपने देखा कि मैंने बिल्कुल भी वो नहीं डाला है कॉर्न स्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर, बिकॉज मुझे कॉर्न स्टार्च वाला नहीं बनाना था। लेकिन आप चाहें कॉर्न स्टार्च डालना है तो आप एक छोटा चाय का चम्मच वन फोर्थ कप के अंदर कॉर्न स्टार्च डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच मिक्स करके वो घोल इसमें डाल दीजिएगा और जब उबाल आ जाए उसके अंदर तो चिकन डाल दीजिएगा। इसी तरीके से आधे एक मिनट तक टॉस कर लीजिए और अगर कुछ एडजस्ट करने जैसा लगे आपको, अभी भी कुछ एडजस्ट करने जैसा लग रहा है तो आप एडजस्ट कर लीजिए। और मेरा एकदम परफेक्ट है तो ये देखिए एकदम ड्राई आउट हो चुका है और मैं है ना हल्का हल्का तेल निकलने लगा है, आप देख सकते हैं जब तेल निकलने लगे तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। अब इसके ऊपर थोड़ी सी बारीक कटी हुई स्प्रिंग ऑनियंस डाल दीजिए और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो ये बन गई हमारी इंडो chinese style में चिकन फ्राई, बहुत ही बढ़िया मज़ेदार बनी है। अच्छा स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा और अगर आपके पास चिकन क्यूब ना हो तो आप वेज क्यूब भी डाल सकते हैं या फिर चिकन स्टॉक भी डाल सकते हैं। अगर आप स्टॉक डाल रहे हैं तो वो जो वन फोर्थ कप पानी के बजाय स्टॉक ही डालिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। Recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।